आज हम जानेंगे कि शरीर रहित कर्म रहित आत्मा मोक्ष में किस बल के आधार पर जाती है, वो कौन सी शक्ति है जिससे मुक्त आत्मा लोक के अंतिम भाग में जाकर स्थित हो जाती है। क्या मुक्त आत्मा अपने आप गति करके जा सकती है? तो जानते हैं क्या कहते हैं भगवान महावीर। तो भगवान महावीर के प्रमुख शिष्य गौतम भगवान महावीर से पूछते हैं कि भगवान, जो जीव कर्म रहित है उनकी गति कैसे होती है? तो भगवान महावीर समाधान देते हुए बताते हैं कि मुक्त आत्मा की गति निसंगता, निरागता, आसक्ति वर्जित, राग रहित गति परिमाण से बंधन का विच्छेद हो जाने से, कर्म रूपी ईंधन से छूट जाने से और पूर्व प्रयोग से होती है। जैसे कोई व्यक्ति छेद रहित, निरूहत, अखंडित तुम्बे को परिक्रम संस्कार करते करते उस पर डाब या कुश लपेटे वैसा करके उस पर आठ बार मृतिका का लेप करता है, फिर उसे सुखाने के लिए धूप में रखकर पुनः पुनः उसे सुखाता है। जब वो भली भांति सूख जाती है तब उसको अपार अतरणीय पुरुष प्रमाण से अधिक पानी में डाल देता है। तब वो तुम्बा मृतिका के आठ लपेटों से अधिक भारी हो जाता है। पानी के ऊपर के तल को छोड़कर पानी के पैंदे में यानी तल में जाकर टिक जाता है। उस तुम्बे पर लगे मृतिका के आटो लेप जब पानी में गल जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, उतर जाते हैं, तब वो तुम्बा नीचे के तल को छोड़कर जल के ऊपर के तल पर आ जाता है। तुम्बे की तरह ही निसंगता से कर्मों के मल के लेप के दूर हो जाने से और निरागता से यानी राग रहित हो जाने से गति परिणाम से अकर्म यानी कर्म रहित जीव की भी गति ऊर्ध्व गति हो जाती है। आगे भगवान बताते हैं कि जैसे मटर, मूंग, उड़द, सेम की फली और एरंड फल को धूप में रखकर सुखाने पर या सूख जाने के बाद वे स्वयं फट जाते हैं, उनमें से बीज उछलते हैं। उसी प्रकार जब कर्म रूप बंधन का छेद हो जाता है तब कर्म रहित जीव की गति होती है। जैसे ईंधन से जलती हुई लकड़ी से मुक्त धुएँ की गति यदि बीच में किसी प्रकार का व्याघात न हो तो स्वभाव से ऊर्ध्व यानी ऊपर की ओर होती है। इसी प्रकार कर्म रूप ईंधन से छूट जाने से कर्म रहित जीव की गति ऊर्ध्व होती है।
जैसे धनुष से कोई बाण छूटता है, बीच में कोई व्यवधान न हो तो उसकी गति अपने लक्ष्य की ओर होती है। उसी प्रकार पूर्व प्रयोग से कर्म रहित जीव की गति अपने लक्ष्य सिद्ध स्थान की ओर होती है। आगे भगवान बताते हैं कि अयोग अवस्था पाने से पूर्व योग अवस्था में जो प्रयोग या अभ्यास रहता है, उस अभ्यास के कारण बिना प्रयत्न के ही स्वयं गति निष्पन्न होती है। जैसे पका हुआ और सूखा हुआ एरंड का फल फूट जाता है तो उसका बीज बिना किसी के द्वारा उछाले जाने पर भी उछल पड़ता है। उसी प्रकार योग अवस्था में जो गति का पूर्व प्रयोग रहा था, उस प्रयोग के कारण बिना किसी प्रकार के प्रयत्न से भी सिद्ध जीव की ऊर्ध्व गति हो जाती है। जैसे इंजन द्वारा खींचा हुआ रेल का डिब्बा इंजन के अलग हो जाने पर भी कुछ देर तक पटरी पर चलता रहता है, उस समय उसे कोई नहीं चलाता, फिर भी वो चलता है। इसका कारण पूर्व प्रयोग है, अर्थात जो पहले गति का संस्कार है उससे वो चलता है। तो यही तथ्य सिद्ध जीव की गति पर भी लागू होता है। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी मुक्त आत्मा से संबंधित। तो आज का प्रश्न है कि सिद्धों के कितने भेद होते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।